आप लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल technicalExam में Uttar Pradesh public service commission जो कंबाइंड स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस का नोटिफिकेशन आउट हो चुका है। मैंने एक वीडियो अभी डाला था, तो देखिए तेरह आठ दो हज़ार इक्कीस इसका फॉर्म फिल डेट है आज से, और इसकी लास्ट डेट है तेरह नौ दो हज़ार इक्कीस को। तो ये पूरा प्रोसेस देखेंगे क्या स्टेज है, क्या पेपर होने के सारे डिटेल्स यहाँ पे समझने वाली बात होगी। देखिए स्पेशल यहाँ पे सारी चीज़ें आप पढ़ सकते हो, इंस्ट्रक्शन जो भी दिया है इस फर्स्ट स्टेज का ऑनलाइन पूरा ये फॉर्म, थर्ड स्टेज सारी फॉर्म, फीस का देख सकते हैं, फीस क्या है इसकी, ठीक है। तो फीस की बात किया जाए, यहाँ पे फीस की बात किया जाए तो दो सौ पच्चीस रुपया है जनरल का, ओबीसी का आपका जनरल और ओबीसी का दो सौ पच्चीस, फिर शेड्यूल कास्ट का जो है एक सौ पाँच, उसके बाद हैंडीकैप का पच्चीस और अदर का देख सकते हो एक सौ पाँच टोटल ऐसे कुछ करके है, ठीक है। तो other modification, submit form application, ये सारी चीज़ें हैं। फिर हम वैकेंसी डिटेल एक बार जान लेते हैं, वैकेंसी डिटेल में क्या होने वाली है चीज़ें, तो एक बार वैकेंसी डिटेल ज़रूर आपको देखना पड़ेगा, ठीक है। तो तो वैकेंसी डिटेल देखेंगे, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में आपकी जो वैकेंसी आ, आ रखी है, पब्लिक वर्क डिपार्टमेंट में पीडब्ल्यूडी में असिस्टेंट इंजीनियरिंग की वैकेंसी जो है थर्टी सिक्स वैकेंसी सिविल इंजीनियरिंग में। फिर वहीं पर देखा जाए पीडब्ल्यूडी में इलेक्ट्रिकल इंजीनियर मैकेनिकल के लिए ट्वेंटी एट है। फिर आपकी बात किया जाए housing and urban planning and department में असिस्टेंट इंजीनियरिंग की वैकेंसी ट्वेंटी वन है सिविल इंजीनियरिंग की। फिर नगर विकास विभाग में असिस्टेंट इंजीनियरिंग का जो कैटेगरी है चौदह vacancy civil electrical and mechanical के लिए, ठीक है। आगे चलिए देखते हैं, फिर आगे आपको दिखाते हैं। आगे एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट में एग्रीकल्चर का, फिर नगर विकास में आपका चार वैकेंसी सिविल इंजीनियरिंग का, फिर आवास एवं विकास परिषद में छिहत्तर वैकेंसी सिविल इंजीनियरिंग के लिए है, और आवास विकास परिषद में इलेक्ट्रिकल का चार वैकेंसी, फिर ग्राउंड वाटर डिपार्टमेंट में छः वैकेंसी, फिर ground water department assistant mechanical engineering के लिए थ्री वैकेंसी है गाइस। फिर एग्रीकल्चर, फिर civil engineering industrial development department manager का पोस्ट है फोर्टी नाइन सिविल इंजीनियरिंग का। फिर यहाँ पे आप देख सकते हो हाउस पुलिस में है तेरह vacancy, total two seventy one vacancy है गाइज, ये देखने वाली बात होगी। फिर रूरल डिपार्टमेंट में जो ओबीसी और एससी के लिए दस वैकेंसी स्पेशल रिक्वायरमेंट के बीच, तो ये गाइस देख सकते हैं पे सैलरी है पंद्रह हज़ार से छः सौ लेके उनतालीस हज़ार एक हज़ार तक, ग्रेड पे पैंतालीस चौवन सौ रुपया। नो वैकेंसी में भी इंक्रीज या decrease depending upon the circumstantial requirement. Okay, आगे चलिए देखते हैं, आगे देखते हैं क्या है प्रोसेस, आगे का पूरा डिटेल ये देख सकते हो, पूरा ये डिटेल है गाइज। आपको कैंडिडेट एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देखा है, आप ये सारी चीज़ें देख सकते हो, मेरिट लिस्ट आप देख सकते हो। आपको असिस्टेंट इंजीनियर के लिए आपको bachelor in degree in civil engineering में होना ज़रूरी है, देख सकते हो। कैंडिडेट हो अदर सर्व, और उसके बाद से इलेक्ट्रिकल में आपका इलेक्ट्रिकल होना ज़रूरी है। फिर आपका सिविल हाउसिंग में डिग्री इन सिविल इंजीनियरिंग ज़रूरी है। फिर आपकी आपकी भारत में विदेश मंत्री में ये सारी चीज़ें आप दिखा सकते हो, ये सारी चीज़ें भारत एवं विदेश में किसी मंत्री कॉलेज में विश्वविद्यालय सिविल इंजीनियरिंग इलेक्ट्रिक डिग्री, तो ये सारी चीज़ें आपको देख सकते हो। फिर एग्रीकल्चर में आपको एग्रीकल्चर होना ज़रूरी है गाइस। ओके, आगे बढ़ते हैं।
आगे बढ़ते हैं, आगे आपको दिखाते हैं। फिर यहाँ पे देखिए आवास विकास में कैंडिडेट भी service must be sign through the knowledge of Hindi written Devanagari script, ये सारी चीज़ें आपको होना ज़रूरी है। असिस्टेंट इंजीनियर ग्राउंड वाटर में आपको न्यूनतम सिक्स परसेंट होना ज़रूरी है। सारी चीज़ें आप देख सकते हो और आप फॉर्म फिल कर सकते हो। असिस्टेंट इंजीनियर में bachelor degree civil engineer mechanical engineering होना ज़रूरी है। मैनेजर इंडस्ट्रियल में आपको degree in relevant branch, okay. तो चीफ ऑफिसर में आपको यहाँ पे देख सकते हो direct requirement the post of chief officer and service must be following. तो ये सारी चीज़ें हैं आपके लिए। असिस्टेंट रूलर में आपको must be bachelor degree in civil engineering और ऑर्गेनाइज गवर्नमेंट, गवर्नमेंट, तो सिविल इंजीनियरिंग होना ज़रूरी है। आगे देखते हैं, आगे पेपर का एज लिमिट क्या है, इक्कीस से चालीस वर्ष आपका होना ज़रूरी है। ओबीसी हो तो आपको थोड़ा सा फ़ायदा बेनिफिट हो सकता है, ठीक है। ये सारी सब important about the examination and interview. The date of venue examination shall be informed commission later through the e-admit card. Only such candidate will be called interview who are the declare successful on the on the on the basic of written examination. All original, देखिए पहला इनका रिटर्न होगा फिर और आपका आपके इंटरव्यू होगा। ये सारी देखने वाली बात होगी आप लोगों को, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर आपके आगे में क्या है वो मार्कशीट को लेकर, फिर यहाँ पे पूरा एग्जामिनेशन डिटेल दिया, पेपर वन पेपर टू नहीं होगा, पेपर वन होगा, फिर आपके इंटरव्यू डायरेक्टली रिक्वायर कर लिया जाएगा। तो आगे देखते हैं, आगे आपका टर्म्स ऑफ गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें दी है गाइज, आप ये सब देख सकते हो। फिर आगे और भी ये फ़ोटो वोटो का आप नोटिफिकेशन ये सारी चीज़ें दी है तो आप देख सकते हो। कैंडिडेट ये एप्लीकेशन स्टेटस कैसे क्या फिल करना है, ये सारी चीज़ें आपको फिल करना है गाइज, ओके। चलिए आगे भी देखते हैं, आगे में आपका क्या है, उत्तर प्रदेश, ये Uttar Pradesh public service and OBC general का जो भी एक क्राइटेरिया, ये आप से अपना अपना सर्टिफिकेट यहाँ बना सकते हो। फिर उत्तर प्रदेश पब्लिक कमीशन ये देख सकते हो। फिर यहाँ पे आते हैं Syllabus, Syllabus यही चीज़ Syllabus की डिस्कस करना। ये Syllabus पहले हो चुका, समान हिंदी पच्चीस पच्चीस मार्क्स का होंगे, पचहत्तर नंबर के, और मुख्य जो सिविल इंजीनियरिंग का सौ मार्क्स के होंगे, सौ क्वेश्चन होंगे तीन सौ मार्क्स के, यानी तीन सौ पचहत्तर टोटल ढाई घंटे का पेपर होगा। दूसरा भी समान ज्ञान पच्चीस क्वेश्चन होंगे और सौ क्वेश्चन होंगे, और इसमें यहाँ पे देख सकते हो मुख्य आपके सिविल इंजीनियरिंग और दोनों दोनों अलग अलग क्राइटेरिया है। फिर समान हिंदी होगा आपका टोटल आठ सौ पचास का होगा। यहाँ पे देख सकते हो समान हिंदी में Syllabus है, समान हिंदी। अब देखिए अभी सिविल इंजीनियरिंग की बात ये जो आप Syllabus है, ये strength of material, structure analysis, पूरा ये डिटेल Syllabus मैं एक बार दोबारा आप खुद से डिस्कस करूँगा, अभी इस पर देख लीजिए, बाकी और भी डिस्कस करेंगे, ठीक है। चलिए सर्वे इंजीनियरिंग, हाइड्रोलॉजी, ये सारी चीज़ें, फिर ये इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग का Syllabus है, ये पूरा डिटेल नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, ये आप देख सकते हो गाइज, ओके। चलिए चलिए ये सारी चीज़ें हैं। पेपर का भी डेट का अनाउंस नहीं हुआ है, जब भी होगा पेपर का डेट आपको मिल जाएगा गाइज, ओके। तो अभी के लिए इतना ही रखते हैं, बाकी बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद।